Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे class eighth English NCERT Honeydew का ninth chapter The Great Stone Face part one. Before you read, seen from a distance, hilltops and huge rocks seem to assume various shapes. थोड़ी दूरी से देखें तो जो पहाड़ की चोटियाँ होती हैं और बड़ी-बड़ी चट्टानें होती हैं उनमें हमें कुछ आकृतियाँ दिखाई देती हैं। They may resemble an animal or a human figure. तो वो कुछ कुछ जानवरों की तरह या फिर मनुष्यों की आकृति की तरह दिखती हैं। People attribute stories to the shape. और जो लोग हैं उनका विश्वास है कि इन आकृतियों से कुछ कहानियाँ जुड़ी हुई हैं। Some stories come true, others don't. कुछ कहानियाँ सच भी हो जाती हैं लेकिन सारी नहीं। The Great Stone Face is one such shape that remind the inhabitant of the valley of a prophecy. What was it? Did it come true? तो जो ये कहानी है Great Stone Face की, ये एक ऐसी ही आकृति है जो कि वहाँ के जो मूल निवासी थे घाटी के, उनकी भविष्यवाणी थी और कि कुछ इसमें याद दिलाती है, रिमाइंड कराती है। वो क्या चीज़ रिमाइंड कराती है और वो क्या सच हुई है, ये हम स्टोरी में देखेंगे। One afternoon when the sun was going down, a mother and her little boy sat at the door of their cottage talking about the Great Stone Face. एक दोपहर की बात है, सूरज ढलने को था। माँ और उसका छोटा सा बेटा अपनी कॉटेज, जो स्मॉल हट होती है, झोपड़ी, अपनी झोपड़ी के दरवाजे पर बैठे थे और Great Stone Face के बारे में बात कर रहे थे। They had only to lift their eyes and there it was, plain to be seen through miles away with the sunshine brightening all its features. तो जो वो आँख उठाते थे और सामने उनको वो दिख जाता था, क्योंकि उनके घर से वो कुछ ही दूरी पर, कुछ ही माइल्स पर था। जब सूर्य की रोशनी उसके ऊपर पड़ती थी तो उसके सारे नैन नक्श जो थे वो ब्राइटली चमकने लगते थे। And what was the Great Stone Face? लेकिन ये Great Stone Face था क्या? The Great Stone Face was a work of nature formed on the perpendicular side of mountain by some immense rock which had been thrown together so that when viewed at a proper, proper distance they resembled the features of a human face. Great Stone Face जो था वो प्रकृति का काम था, यानी वो प्राकृतिक था और वो परपेंडिकुलर यानी सीधा बना था माउंटेन्स पे। और सम इमेंस रॉक यानी जो बहुत बड़ी-बड़ी चट्टानें होती हैं वो एक साथ रखी थी, इसके कारण दूर से वो किसी मानव के चेहरे की तरह दिखता था। If the spectator approach too near, अगर कोई दर्शक उसके पास जाता था, he lost the outline of the enormous face, तो वो उस चेहरे की जो आउटलाइंस हैं उसको वो नहीं ढूंढ पाता था। And could see only a heap of gigantic rocks, उसको वहाँ पे बस बड़े-बड़े पत्थरों के ढेर दिखाई पड़ते थे जो कि एक के ऊपर एक लदे होते थे।
But seen from a distance, the cloud clustering about it, the great stone face seemed positively to be alive. लेकिन दूर से देखने पर जब बादल उसके आसपास भर जाते थे, क्लस्टर में आ जाते थे, तो Great Stone Face ऐसा लगता था मानो वो जीवित व्यक्ति का कोई चेहरा हो। It was the belief of many peoples that the valley owed much of its fertility to benign the face that was continually beaming over it. लोगों का विश्वास था कि जो घाटी में वो जो उसका फेस है, बिनाइन होता है बहुत काइंड फेस, बहुत दयालु भरा फेस, तो जब तक उसकी जो नज़र है, जब तक उसकी जो छवि है वहाँ पे पड़ती रहेगी, वहाँ की जो फर्टिलिटी है, जो मिट्टी की उपज है, वो बरकरार रहेगी और वो वहाँ पर फर्टिलिटी बराबर बनी रहेगी। The mother and the, um, the mother and her little boy, as we said earlier, sat at the door of their cottage, gazing at the great stone face and talking about it. तो जैसा कि हमने पहले बताया था कि माँ और उसका छोटा बेटा दरवाजे पर बैठा है अपनी छोटी सी झोपड़ी पर और Great Stone Face को देख रहा है और उसके बारे में बात कर रहा है। उस छोटे से बेटे का नाम जो है वो अर्नेस्ट था। अर्नेस्ट जो है वो बहुत प्यारा था। Mother said he while the great face smiled on him, I wish that it could speak, for it looks so very kindly that its voice must indeed be pleasant. तो उसने अपनी माँ से कहा कि जब भी मैं इस ग्रेट फेस को देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है ये देखकर मुझे स्माइल कर रहा है, काश ये मुझसे बातें कर सकता, क्योंकि ये इतना काइंडली है, क्योंकि इसका चेहरा इतना दया से भरा हुआ है कि अगर ये बोलता तो वो कितनी अच्छी होती, कितनी प्लीजेंट लगता मुझे। If I ever see a man with such a face, I should love him very much. अगर मुझे कोई व्यक्ति इसी चेहरे का मिला तो मैं ज़रूर उसे बहुत प्यार करूँगा। If an old prophecy should come to pass, answered his mother, तो उसकी माँ ने उत्तर दिया कि एक पुरानी भविष्यवाणी है, अगर वो सच हो जाए, we may see a man sometime, तो हम उस आदमी को देख पाएंगे with exactly such a face as that, जैसे कि इसका चेहरा है बिल्कुल ही वैसे। प्रोफेसी होता है statement that tells what will happen in the future, यानी भविष्यवाणी। What prophecy do you mean, dear mother? Eagerly inquired Ernest. और अर्नेस्ट ने बहुत उत्सुकता से उससे सवाल किया माँ से अपनी कि कौन सी भविष्यवाणी है माँ, मुझे भी बताओ। Please tell me about it, मुझे इसके बारे में और बताओ। So his mother told him a story that her own mother had told her. तो उन, उनकी माँ ने, जो अर्नेस्ट की माँ थी, उसने बताया कि मेरी माँ ने मुझे बताया था जब मैं तुम्हारी जितनी बड़ी थी, that at some future day, कि भविष्य में एक ऐसा दिन आएगा, चाइल्ड शुड बी बॉर्न, एक ऐसे बच्चे का जन्म होगा यहाँ पर, who was destined to become the greatest and noblest person of his time and whose face in manhood should bear the exact resemblance to the greatest stone face. तो वो व्यक्ति जो है वो बहुत महान और नोबल बनेगा अपने समय का, और जब वो बड़ा होगा और जो बिल्कुल Great Stone Face के चेहरे की तरह ही दिखेगा। रिजेम्बलेंस होता है लुक लाइक, बिल्कुल उसी की तरह दिखाई पड़ेगा। Many still had faith in this old prophecy, और बहुत सारे लोग जो हैं ये इस पुरानी भविष्यवाणी में विश्वास रखते हैं। But others took it to be nothing but idle talk, लेकिन बाकी जो लोग हैं उसे वो लोग इसको बेकार की बात समझते हैं। At all events the great man of the prophecy had not yet appeared, लेकिन इतने सारे इवेंट के बाद भी वो महान व्यक्ति जो भविष्यवाणी की गई है वो आज तक दिखाई नहीं पड़ा। O mother, cried Ernest, clapping his hand above his head, I do hope that I shall live to see him. तो उसने अपनी माँ से कहा तेज चिल्लाते हुए, अर्नेस्ट ने तालियाँ बजाते हुए, कि काश मैं तब तक जीवित रहूँ और उस आदमी को देख सकूँ। His mother was an affectionate and thoughtful woman. उसकी माँ जो थी वो बहुत प्यार करने वाली और एक समझदार स्त्री थी। It was proper, she thought, not to discourage and fanciful hopes of her little boy. और वो नहीं चाहती थी कि उसके छोटे से बेटे की जो उम्मीद हैं, उम्मीदें हैं, उसको वो डिस्करेज करे और निराश करे उसको। So she said to him, perhaps you may. तो उस, इसलिए उसने अपने बच्चे से कहा कि हाँ क्यों नहीं, शायद तुम उससे मिल सको। And Ernest never forget the story that his mother told him. लेकिन अर्नेस्ट जो है वो कभी नहीं भूला वो कहानी जो उसकी माँ ने उसे सुनाई थी। It was always in his mind whenever he looked upon the great stone face. और जब जब वो Great Stone Face की तरफ देखता था तो हमेशा उसके दिमाग में उस कहानी को, मतलब उसके दिमाग में वो कहानी चलती रहती थी। He spent his childhood in log cottage where he was born. और उसने अपना पूरा जो बचपन है वो उस लकड़ी की छोटी सी कुटिया में गुजार दिया जहाँ वो पैदा हुआ था। Was dutiful to his mother, और वो अपनी माँ के प्रति बहुत जिम्मेदार था। And helpful to her in many things, assisting her much with his little hand. और वो अपने छोटे छोटे हाथों से अपनी माँ की मदद किया करता था। And more with his loving heart, और उसका दिल भी बहुत प्यारा था। In this manner for a happy yet often pensive child he grew up to be a mild and quiet youth. और इस प्रकार से वो छोटा सा खुश बच्चा जो था वो बड़ा हो गया और वो बहुत सौम्य सरल स्वभाव का शांत युवा बन गया। Ernest had no teacher. Ernest का कोई टीचर तो था नहीं, but the great stone face became one of him. लेकिन जो Great Stone Face था वो उसके लिए एक टीचर की तरह हो गया था। When the work of the day was over, जब दिन का काम ख़त्म हो जाता था, he would gaze at it for hours. वो उसको घंटों के लिए घूरता रहता था। Until he began to imagine that those vast figure recognise him. जब तक, जब तक कि उसको ये नहीं लगने लगता था कि वो इतना विशाल फीचर्स जो है वो उसको पहचान जाए और उसको कोई मुस्कुराहट दे जिससे उसके अंदर काइंडनेस और इंकरेजमेंट आ सके। About this time there went a rumour throughout the valley that the great man who was to bear a resemblance to the Great Stone Face had appeared at the last. तो इसी समय जब ये सब हो रहा था तब वहाँ पर अफवाह, रूमर होती है, अफवाह फैल गई कि पूरी वैली में कि वो जो ग्रेट मैन है जिसकी शक्ल Great Stone Face की तरह मिलती है वो अब आने को है, आखिरकार वो आने ही वाला है। It seemed that many years before a young man had left the valley. ऐसा लगता था मानो बहुत साल पहले एक जवान आदमी ने घाटी को छोड़ दिया था और वो सी पोर्ट की तरफ चला गया था रहने के लिए, जिसका नाम था गैदर गोल्ड। और he had set up as a shopkeeper, और वो वहाँ पे शॉपकीपर की तरह काम करता था और वो बहुत शार्प था अपने बिजनेस मैटर्स को लेकर और अब वो बहुत ज़्यादा धनी बन गया था। That it would have taken him hundred years only to count his wealth. और आपको पता है वो इतना अमीर था कि उसकी जो धन है, उसकी जो संपत्ति है, उसको गिनने के लिए सालों लग जाएँगे। In time he thought of his native valley and decided to go back there and end his days where he had been born. अब उसने इस समय जब वो अपनी उम्र के इस पड़ाव पे था तो उसने ये निश्चय किया कि वो वापस आएगा और अपने आखिरी दिन जो हैं वो वहाँ बिताएगा जहाँ उसने अपना जन्म लिया था। Ernest had been deeply stirred by the idea that the great man, the noble man, the man of prophecy, after so many ages of delay, was at the length to be seen in his native valley. Ernest जो था वो बहुत खुश था अंदर से और उसके अंदर कुछ चल रहा था कि जो महान व्यक्ति है, जो एक नोबल इंसान है और जिसकी भविष्यवाणी की गई थी, वो इतने सालों के बाद, इतनी एजेस के बाद, इतने लंबे समय के बाद अब वो उस नेटिव वैली में आ रहा है। While the boy was still gazing up the valley one day and imagining that the Great Stone Face returned his gaze. और वो लड़का अभी भी उस वैली में उस Great Stone Face को देखता कि शायद वो इंसान वापस आ जाए। The noise of wheel was heard. तभी उसको पहियों की गड़गड़ाहट सुनाई पड़ी। A man crowd of people cried, और वहाँ पर लोगों की जो भीड़ थी वो चिल्ला रही थी, here comes the great Mister Gathergold. और देखो ये महान मिस्टर गैदर गोल्ड जो हैं वो यहाँ आ गए हैं। A carriage drawn by four horses, और एक बग्गी जो है जो चार घोड़ों द्वारा चलाई जा रही थी, dashed round turn to the road, और वो वहाँ सड़क पर आकर रुकी। Within it thrust partly out of the window appeared the face of an old man with yellow skin. और उसकी जो खिड़की थी उससे एक बूढ़े व्यक्ति की शक्ल, एक चेहरा दिखाई दे रहा था जो कि पीला पड़ गया था, जिसकी स्किन जो थी पीली पड़ चुकी थी। The very image of Great Stone Face shouted the people. और जितने भी लोग थे वो ये चिल्ला रहे थे, ये तो बिल्कुल वही इमेज है जो कि Great Stone Face की है।
Sure enough the old prophecy is true. और सबने कहा देखा सच हो गया, जो भविष्यवाणी की गई थी वो सच हो गई। Here we have the great man at last. अब हमारे पास आखिरकार ये महान व्यक्ति आ ही गया। And what greatly puzzled Ernest, they seemed actually to believe that here was likeness which they spoke of. और जो अर्नेस्ट था वो बहुत पजल्ड होके देख रहा था उसकी तरफ, क्योंकि उसको मालूम था ये वो व्यक्ति नहीं है जिसके बारे में बातें की जा रही हैं। He turned away sadly from the wrinkled studiousness and that unpleasant face. और वो बहुत दुखी चेहरे के साथ वहाँ से पलटकर जाने लगा। And gazed up the valley, और वापस उस वैली में जाकर स्टोन फेस की तरफ देखने लगा। और स्टोन फेस की तरफ देख रहा था तो उसको ऐसा लग रहा था कि शायद वो फेस उससे कह रहा हो, he will come, fear not Ernest, the man will come. वो इंसान ज़रूर आएगा, डरो मत अर्नेस्ट, वो इंसान ज़रूर आएगा। ये हुआ चैप्टर का फर्स्ट पार्ट। सेकंड पार्ट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अगर आपको पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए और लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। Thank you. पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।